दोस्तों नमस्कार, त्रिनेत्र योग धाम से आपका स्वागत है। आज का हमारा जो सब्जेक्ट है वो है साल के दो हिस्से, जिसको आदान काल और विसर्ग काल कहते हैं। आज का दिन इस विषय के लिए उपयुक्त इसलिए है कि कल मकर संक्रांति का पर्व गया है। मकर संक्रांति में सूर्य देवता जो है वो आखिरी दिन होता है जो दक्षिणायन जाते हैं। दक्षिणायन के बाद उत्तरायण शुरू होता है। अब दक्षिणायन उत्तरायण क्या है वो मैं आपको समझा दूं। देखिए सामने अगर आप देखें तो ये मेरा पूर्व है एकदम से। अभी जो सूर्य जो गर्मियों में एकदम से उत्तरायण होते हैं तो यहाँ सूर्य का उदय होता है, और अभी जो सूर्य का उदय है वो यहाँ इस जगह हो रहा है। आप इस बात को समझिएगा कि ये दक्षिणायन है, ये उत्तरायण है। उत्तरायण उत्तर दिशा इधर है, लेकिन यहाँ से इधर सूर्य कभी नहीं होते, ये सेंटर में आना ही उत्तरायण होता है। तो यहाँ से जब सूर्य देवता धीरे धीरे जून मास में, यानी अगर छः महीनों का हम चंद्रमास के हिसाब से माने तो आषाढ़ जो है वो आखिरी गर्मी का महीना होता है, और आषाढ़ के बाद में श्रावण मास जो है वहां से शुरू होता है उत्तरायण होना, और ये इस तरीके से दक्षिणायन होना, इस तरीके से दक्षिण में जाते हैं। कल का जो मकर संक्रांति का दिन था वो आखिरी दिन माना जाता है आ, कि यहाँ दक्षिणायन होते हैं, यहाँ से अब उत्तरायण आने शुरू होते हैं। तो उत्तरायण का मतलब अब ये आखिरी दिन ऐसा है जो कि ठंड का होता है, आखिरी दिन ऐसा है जब सूर्य नीचे जाना बंद कर देते हैं। अब यहाँ से उत्तरायण जो है अब होना शुरू होंगे, और सूर्य की यहाँ से जब ये दक्षिणायन होते हैं तो चंद्रमा की जो ताकत है वो बढ़ती है। तो जब यहाँ से नीचे जाते हैं तो वर्षा ऋतु शुरू होती है, फिर शरद ऋतु होती है, फिर उसके बाद में शिशिर यानी हेमंत ऋतु, बहुत जो माघ महीना होता है, पो महीना होता है, वहां तक जो है ये चलता है। अब यहाँ से माघ महीने से सत्रह तारीख को जो है पूर्णिमा है, तो माघ महीने से यहाँ से वापिस ये जो है दक्षिणायन यानी आदान काल जो है वो शुरू हो जाएगा। तो ये आदान काल क्या है? यहाँ से लेके यहाँ तक सूर्य देवता जब आते हैं, यहाँ से यहाँ तक ऐसे सूर्य देवता आते हैं तो ये गर्मी का समय होता है, और यहाँ से यहाँ तक जाते हैं तो सर्दी का समय होता है। तो अभी शुरू हो गया है आदान काल। तो ये जो पूर्व दिशा जो है हमारी, अब यहाँ से शिफ्ट होके और सूर्य देवता यहाँ उगना शुरू हो जाएंगे सेंटर में। तो अब यहाँ से समझना है हमें कि सूर्य क्या करते हैं। अब देखिए, अब सूर्य जो है जब उत्तरायण आएंगे तो इनका काल आ जाएगा। तो इसका मतलब है कि इस समय शरीर में जो है वो गर्मी बढ़नी शुरू होगी, वातावरण में गर्मी बढ़नी शुरू होगी, जो हवा है वो रुक्ष हो जाएगी, रुक्ष यानी सूखी हवा हो जाएगी और गर्म हवा होगी। तो ये समय जो है छह महीने का, ये मोटापा घटाने का समय है। शरीर में स्निग्ध जो चीजें होती हैं उनको कम करने का समय है, चिकनी चीजें खाने का कम समय है। धीरे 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 जैसे जैसे सूर्य ऊपर आते जाएंगे वैसे वैसे हमें तेलीय जो चीजें हैं उनको छोड़ना पड़ेगा और पेय चीजें जो है उनको लेना पड़ेगा। आप अभी हेमंत ऋतु में यानी एकदम जो पराकाष्ठा थी, यानी विसर्ग काल विसर्ग काल छह महीने का जो समय आता है, उसका आखिरी जो समय है वो मकर संक्रांति है। इस समय हम तिल के लड्डू खाते हैं, गुड़ की चीज़ें बनी ज़्यादा खाते हैं, और इस समय जितनी भी स्निग्ध हलवा हो, चाहे गोंद पाक हो, चाहे लड्डू हो, कुछ भी चीज़ें इस समय ही खाने का समय होता है। आपने नहीं सुना होगा कि ये सब चीज़ें गर्मियों में बहुत अधिक मात्रा में खाई जाती है। गर्मियों में पेय पदार्थ, पानी की चीज़ें ज़्यादा खाएँ, क्योंकि सूर्य देवता जो है वो आपसे सारी एनर्जी जो है वो खींचते हैं। और चंद्रमा जो है वो विसर्ग काल यानी छः महीने का जो समय होता है श्रावण, भादव, आश्विन, कार्तिक, मार्गशीर्ष और पोख, तो ये जो महीने हैं, इस इन छः महीनों में चंद्रमा जो है वो आपको अपनी एनर्जी देते हैं। इसलिए शरद पूर्णिमा शरद ऋतु में आती है। अब सूर्य की जितनी भी चीज़ें हैं वो अब अब आएंगी और इस समय में आपको जितना भी पानी शरीर को देना है उतना देना है। आप देखिएगा कि सर्दियों में वजन बढ़ता है, सबका सबका वजन बढ़ेगा, क्योंकि चंद्रमा जो है वो कफ के कारक है और कफ बढ़ेगा तो वजन बढ़ेगा। तो ये कफ का समय है। अब अग्नि का समय है तो अग्नि प्रदीप्त होगी, तो अग्नि जो है वो हमारे शरीर से बाहर निकलेगी। बाहर निकलेगी तो आ, हमारे शरीर से जितने भी अपशिष्ट पदार्थ हैं, जितने भी विषैले तत्व हैं, वो भी वो भी बाहर निकलेंगे, वो पसीने के रूप में निकलेंगे। तो हमें अब शरीर को जो है थोड़ा बदलना पड़ेगा, खान पान जो है थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। अभी शिशिर ऋतु है, शिशिर ऋतु है, माघ महीना आएगा, माघ और फाल्गुन, इन दो महीनों में आप देखिएगा हवाएं चलेगी, सूखी हवाएं चलेगी, होठ फटेंगे। इस समय कुछ जीव जंतु जो है खेतों में पैदा होंगे, आपको कुछ जाती हुई सर्दी की बीमारियां आएंगी। ये इसलिए होंगी कि हम लोग जो है, हम लोगों की आदत है चिकना खाने की और इस समय में हम परिवर्तन करते नहीं हैं। तो अभी तो गर्म पानी पीजिए, फिर धीरे धीरे गुनगुना पानी जो है वो धीरे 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 पीना शुरू कर दीजिए, गर्म की बजाय गुनगुने पे आ जाइए। और जब फाल्गुन चला जाए, फाल्गुन के बाद में जो ऋतु है वसंत ऋतु, वसंत ऋतु जो है वो आपको गर्म चीज़ें जो है वो अवॉइड करनी पड़ेगी और ठंडी चीज़ें यानी धीरे धीरे जो पेय पदार्थ हैं उनके ऊपर जाना पड़ेगा, जलीय पदार्थ पे जाना पड़ेगा, फ्रूटिंग पे जाना पड़ेगा। आपको खुद को ही मन नहीं करेगा कि मैं हैवी कोई खाना खाऊं। तो ये दो साल के दो हिस्से जो है आयुर्वेद के अनुसार किए हुए हैं। विसर्ग काल, आदान काल आप समझ गए होंगे। उत्तरायण सूर्य और दक्षिणायन सूर्य क्या है वो भी आप समझ गए होंगे। चंद्र ऋतु और सूर्य ऋतु ये भी आप समझ गए होंगे कि सूर्य की अब जो है छः महीने हैं गर्मी तक। इस समय कोई नई चीज़ें हैं, नई फसलें नहीं होती, केवल चैत्र मास में जो है वो नई कोंपलें ज़रूर आती हैं, उसके बाद में कोई भी नए पेड़ वगैरह कम लगाते हैं क्योंकि गर्मियाँ बहुत तेज़ होती हैं, वो पेड़ों को जीवित नहीं रहने देती। हाँ, कई लोग पेड़ों को बहुत ज़्यादा आच्छादित हो और उनके बीच में पेड़ लगाएं तो फिर बचाव किया जा सकता है। तो आप अपने शरीर का बचाव करें, समझें कि किस प्रकार का आदान काल होता है, किस प्रकार विसर्ग काल होता है और ये समय क्या है, इसको आप समझ गए होंगे। तो आज की जो है ये वीडियो इसी विषय के ऊपर थी त्रिनेत्र योगधाम से। अब दीजिए इजाज़त त्रिनेत्र टीवी के लिए त्रिनेत्र योगधाम से नमस्कार।